कहते हैं जो तारीफ के काबिल होता है उसकी तारीफ अपने आप हो जाती है और ऐसा ही कुछ हुआ है राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोग घैलोत के साथ दरसल मामला है मतुरा का जब मतुरा में प्रियंका गांदी आई थी प्रियंका गांदी वहाँ पर अपना संबोधन दे रही थी उसी दोरान राजस्थान के भरतपूर की एक रेप पीडिता वहाँ पहुची और उनसे मदद की गोहार लगाई प्रियंका गांदी ने भी तवरित एक्शन लेते हुए उससे बात की और अकेले में ले जाके उसका पूरा दर्द जाना और तुरंट वहीं से राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोग घैलोत को फोन किया अब मुख्यमंत्री अशोग घैलोत भी कहां पीछे रहने वाले थे तुरंट मुख्यमंत्री अशोग घैलोत ने इस पूरे मामले पर संग्यान लिया जिसके बाद प्रियंका गांधी ने आज खुद एक ट्विट किया है और ट्विट करते हुए कहा है कि जहां पर जिस भी सरकार में महिलाओं का सम्मान होता है वही सरकार सही से चलपाती है और वही सरकार सही रहती है ऐसे में महिलाओं की मामले में जब मुख्यमंत्रिय अशुक गैलोत ने त्वरित एक्शन लिया उस पर मुख्यमंत्रिय अशुक गैलोत की तारीफ भी की है और साथ ही शुक्रिया भी किया है कि जब मुख्यमंत्रिय जैसे ही मैला की दुख के बारे में उन्हें पता चला उन्होंने हाथ किया तो उस पर एक्शन लिया और एक्शन लेने के बाद जो दोशी है उनके लिए सक्षे सक्षजा रहने की बात कही है और इसी के साथ ये भी कहा है कि राजिस्थान में इस तरह की वार्दात के लिए को को लेकर जिस तरह से राजिस्थान सरकार को कटगरे में रखा गया है उसके बाद मुक्हे मंतरे शूक गैलोत ने जिस रफतार से थे अक्षिन लिया है जिस रफ्तार से पूरे मांव topic कर संग्यान लिया है उससे एक मैसेज तो सीधे सीधे गया है और एक मैसेज ये भी गया है कि जहाँ यूपी के मुख्यमंत्री ने हातरस कांड में एक लंबा समय लगा दिया था और उस पूरे मामले को जिस तरह से रफा तफा किया गया उसके बाद ही एक पड़ोसी राज्य राजिस्तान जहां के कारदार है उसको भी साफ तोर पर इंगित करता है तो कह सकते हैं कि राजस्तान के मुख्यमंत्री की आज खुद प्रियंका गांधी ने जिस तरह से तारीफ की है उसके बाद मुख्यमंत्री अशोग घैलोत का कद और भी बढ़ गया है